Hello friends, welcome back to my YouTube channel Study Band. So friends, मैं आपके सामने आज पार्ट थर्ड लेके आया हूँ Relations एंड फंक्शन चैप्टर की। जैसे कि आप लोग जानते हैं, हमने ऑलरेडी इसके ऊपर पार्ट वन एंड पार्ट टू को कंप्लीट कर लिया है, जिसके अंदर हमने Relations, टाइप ऑफ Relations के बारे में जाना था। अगर किसी बच्चे ने अभी तक उन पार्ट्स को, उन वीडियोस को नहीं देखा है तो वो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके देख सकता है। तो इस वीडियो में हम फंक्शन चैप्टर को स्टार्ट करने जा रहे हैं। हम फंक्शंस के बारे में जानेंगे, टाइप्स ऑफ फंक्शंस के बारे में जानेंगे। तो वीडियो को ध्यान से देखें, छोटी सी वीडियो रहेगी, आपको सारे के सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। जो भी डाउट आपको फंक्शन और रिलेशन में होता है वो भी मैं आपको इस वीडियो में क्लियर कर दूंगा। एक छोटा सा ओवरव्यू दूंगा जिससे आपके JKSSB एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्प मिलेगी। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के, लेट्स गो। तो सबसे पहले हमारे पास एक क्वेश्चन आता है, व्हाट इज फंक्शन। फंक्शन क्या है इसको हम सबसे पहले जानेंगे। तो देखते हैं, A function is a special type of relation in which each element of the domain is paired with exactly one element in the range. So guys, function क्या है? एक फंक्शन जो है वो एक स्पेशल टाइप का रिलेशन है। अभी हमने रिलेशन को जाना था, रिलेशन क्या होता है, तो ये एक स्पेशल टाइप, रिलेशन की एक स्पेशल टाइप ही है। तो जिसके अंदर क्या है, डोमेन जो पेयर्ड है exactly one element in the range. तो जो डोमेन में एलिमेंट्स होते हैं उनकी जो पेयरिंग होती है वो एग्जैक्टली वन होती है रेंज के एलिमेंट के साथ। तो इट मींस यहाँ पे मैं अगर रफली आपको बनाऊं, ये एक्स मैंने ले लिया और ये एक वाई ले लिया। तो यहाँ पे जो एलिमेंट है, फॉर एग्जांपल ए एलिमेंट है, बी एलिमेंट है, तो यहाँ पे कोई भी एलिमेंट है, फॉर एग्जांपल सी है, डी है, ई है, कितने भी हो सकते हैं। बट यहाँ पे आप देखेंगे जो एक्स है उसका जो एलिमेंट है उसके जो मैपिंग बनेगी वो एग्जैक्टली वन एलिमेंट के साथ ही बन रही है। तो बी की एल मैपिंग ई के साथ बन रही है यहाँ पे। तो यहाँ पे हमने देखा कि आपको डोमेन पता है ना, डोमेन क्या होता है, लास्ट वीडियो में हमने इसके बारे में पढ़ा है, ठीक है। तो डोमेन में क्या है, एक्स के एलिमेंट्स को ही हम डोमेन बोलेंगे और वाई के एलिमेंट्स को हम रेंज बोलेंगे। अगर किसी बच्चे को नहीं पता है मैं उनके लिए बता रहा हूँ। तो डोमेन में जितने भी एलिमेंट्स हैं वो एग्जैक्टली पेयर्ड करेंगे किसके साथ, element of the range. Range में जितने भी एलिमेंट होंगे उनके साथ ये पेयरिंग बनाएंगे। तो गाइस एक रिलेशन बनाएंगे, एक स्पेशल टाइप का रिलेशन है जिस इसी को हम क्या बोलते हैं, हम फंक्शन का नाम देते हैं, ठीक है। चलिए आगे आगे हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ फंक्शंस के बारे में कि फंक्शंस कितने टाइप के होते हैं। तो इस अब नेक्स्ट हम देखेंगे टाइप्स ऑफ फंक्शन कि फंक्शन कितने टाइप्स के होते हैं। तो आप देखें, आप सबसे पहले हमारे पास है वन वन फंक्शन। तो हमारे पास क्या है, वन वन फंक्शन है, जिसको हम इंजेक्टिव भी बोलते हैं। इंजेक्टिव फंक्शन भी आ सकता है या हम इसे वन वन फंक्शन भी बोल सकते हैं। तो डेफिनेशन क्या है इसकी वो देखते हैं। A function is defined to be one one, हम एक फंक्शन को वन वन बोलते हैं when the images of distant element, जो इमेज है किसकी, element of x under a function are distant, that is जो हमारा फंक्शन है वो क्या है, एक्स टू वाई है, मतलब जो एक्स की पेयरिंग है वो किसके साथ हो रही है, वाई के साथ हो रही है, और उसको हम वन वन फंक्शन बोलेंगे। I know it is little confusing, आपको कुछ समझ नहीं आ रहा होगा कि स्टेटमेंट क्या लिख दिया है, क्या बोल दिया है। हम इसको डायग्राम से समझेंगे ताकि आपको ये वन वन फंक्शन बहुत अच्छे से समझ आ जाए। ये इंजेक्टिव फंक्शन क्या होता है उसको हम अभी हम देखेंगे। तो गाइज यहाँ पे देखिए, अभी मैंने आपको बताया था कि डोमेन के बारे में और रेंज के बारे में। तो ये मैं एलिमेंट एक्स ले लेता हूँ और यहाँ पे मैं एलिमेंट एक वाई ले लेता हूँ। एक्स के एलिमेंट को हम डोमेन बोल रहे हैं और वाई के एलिमेंट्स को हम रेंज बोल रहे हैं। ठीक है गाइज, आई होप आपको यहाँ तक तो पॉइंट क्लियर होगा। नाउ अब एक्स एलिमेंट जो है वो क्या क्या है, माइनस थ्री है, जीरो है और टू है। और वाई के एलिमेंट्स क्या है, वन टू एंड फोर। यहाँ तक क्लियर है। अगर गाइज, अगर डोमेन या एक्स के अंदर जितने भी एलिमेंट है, अगर उसकी जो मैपिंग है वो एक ही एलिमेंट के साथ होती है तो उसको हम बोलते हैं वन वन फंक्शन या इंजेक्टिव फंक्शन। आप देख पा रहे हैं डोमेन में जितने भी एलिमेंट हैं उनकी मैपिंग सिर्फ और सिर्फ एक ही एलिमेंट के साथ हो रही है। ठीक है, और ऐसा नहीं है कि वो एलिमेंट्स कॉमन है, वो एलिमेंट भी डिफरेंट है, डिस्टेंट है। आई होप आपको ये पॉइंट बिल्कुल समझ आ गया होगा। अब आप देखेंगे यहाँ पे मैंने लिखा हुआ इनकी पेयरिंग बनाई हुई है, दैट इज माइनस थ्री किसके साथ पेयर कर रहा है, वन, मतलब किसके साथ रिलेशन बना रहा है, वन के साथ। ऐसे ही जीरो का रिलेशन किसके साथ है, टू के साथ, एंड टू का रिलेशन किसके साथ है, फोर के साथ। तो दिस इज अ फंक्शन, और एक किस टाइप का फंक्शन है, this is a one one function. I hope आपको ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा। नाउ मूव करते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। अगर यहाँ पे आप देखेंगे इस फिगर में मैंने यहाँ पे एक्स एलिमेंट ले रखा है और वाई एलिमेंट ले रखा है, और यहाँ पे आप देख रहे हैं minus one, one and four elements हैं एक्स के अंदर। और एक पॉइंट आप देखेंगे कि माइनस वन की जो मैपिंग है वो किसके साथ हो रही है, फाइव के साथ हो रही है। ठीक है, और फोर की मैपिंग भी किसके साथ हो रही है, फाइव के साथ हो रही है, एंड यहाँ पे एक वन है उसकी मैपिंग थ्री के साथ हो रही है। तो यहाँ पे आपने क्या देखा कि डोमेन के अंदर दो एलिमेंट ऐसे हैं, एक माइनस वन है और दूसरा फोर। डोमेन के अंदर दो एलिमेंट ऐसे हैं जिनकी मैपिंग किसके साथ हुई है, फाइव के साथ हुई है। आप दोनों जगह देख सकते हैं, दोनों किसके साथ पेयर बना रहे हैं, अपने फाइव के साथ बना रहे हैं। तो गाइस अगर ऐसा हो कि डोमेन के अंदर जो एलिमेंट्स हैं अगर वो एक ही रेंज के साथ, रेंज में आप बोल सकते हो एक ही एलिमेंट के साथ मैपिंग बनाते हैं तो वो कैसा फंक्शन कहलाता है? वो मैनी टू वन फंक्शन कहलाता है, जिसको मैनी वन फंक्शन भी बोलते हैं। ये कैसा फंक्शन है? मैनी वन फंक्शन है। आई होप आपको ये भी पॉइंट क्लियर हो गया होगा। इन शॉर्ट हमने क्या देखा, मैनी वन फंक्शन क्या होता है कि डोमेन के अंदर दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट क्या कर रहे हैं, मैपिंग कर रहे हैं या पेयर बना रहे हैं रेंज में किसी एक एलिमेंट के साथ, तो ऐसे फंक्शन को हम मैनी वन फंक्शन बोलते हैं। आई होप आपको ये भी क्लियर है। नाउ मूव करते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। Next is onto function, जिसे हम सर्जेक्टिव फंक्शन भी बोलते हैं। आई होप आपको ये भी क्लियर है। अभी हमने पढ़ा, हमने किसके बारे में पढ़ा, वन वन फंक्शन के बारे में पढ़ा। वन वन फंक्शन को हम क्या बोलते हैं, जल्दी से याद करिए, इंजेक्टिव फंक्शन बोलते हैं। ऑन टू फंक्शन को हम सर्जेक्टिव फंक्शन भी बोलते हैं। ठीक है, तो इसकी स्टेटमेंट देख लेते हैं क्या है। अ फंक्शन जिसके अंदर एफ फंक्शन क्या है, x goes to y is said to be onto if every element of y, ध्यान से देखिए, every element of y is the image of some element of element x under function. That is, मतलब जो y स्मॉल y है वो एलिमेंट किससे बिलोंग कर रहे हैं, सेट y से, कैपिटल Y सेट होता है उससे बिलोंग कर रहे हैं। और ऐसे ही x जो एलिमेंट है वो किससे बिलोंग कर रहे हैं, सेट कैपिटल X से कर रहे हैं। ठीक है, मैं यहाँ पे जैसे एक सेट बना लेता हूँ x, दिस इज y, ये एक और फिगर है, ये x and this is set y। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखेंगे मैंने दो एलिमेंट्स ले रखे हैं x एंड y। तो x के एलिमेंट्स को हम क्या बोलते हैं, डोमेन बोलते हैं। ठीक है गाइज, और y के एलिमेंट्स को हम क्या बोलते हैं, रेंज बोलते हैं। आई होप आपको ये क्लियर है। और डोमेन का दूसरा नाम क्या है, जल्दी से बताइए, इसको हम प्री इमेज बोलते हैं। ठीक है, और रेंज का दूसरा नाम क्या है, इमेज बोलते हैं। आई होप आपको क्लियर है यहाँ तक। नाउ आप इस फिगर में देख पा रहे हैं, ये फंक्शन जो यहाँ पे एफ थ्री है, आप यहाँ पे देखेंगे ये जो एलिमेंट है एक्स के जितने भी एलिमेंट हैं ये क्या कर रहे हैं, मैपिंग कर रहे हैं किसके साथ, वाई के एलिमेंट के साथ। ठीक है, जैसे यहाँ पे वन मैप कर रहा है ए के साथ, टू भी किसके साथ पेयर बना रहा है अपना, ए के साथ, थ्री बना रहा है बी के साथ, फोर बना रहा है सी के साथ। आपने देखा, क्लियर। ऐसे ही आप एफ फंक्शन फोर में चल जाइए, इस फिगर में आ जाइए, यहाँ पे वन पेयर बना रहा है बी के साथ, टू पेयर बना रहा है सी के साथ, थ्री पेयर बना रहा है ए के साथ एंड फोर अपना पेयर बना रहा है डी के साथ। दोनों में आप देख पा रहे हैं। ठीक है, ये आपको इस फिगर जो एफ फोर है ये कैसा फंक्शन दिख रहा है आपको, ये आपको वन वन फंक्शन दिख रहा है। आई होप आपको क्लियर है। अभी हमने पीछे पढ़ा वन वन फंक्शन क्या होता है। ठीक है, यहाँ पे जो एफ थ्री है ये आपको कैसा फंक्शन दिख रहा है, this is many one function दिख रहा है आपको, this is many one function. Clear है आपको? अब दोनों में, इस मैनी वन में, इस मैनी वन के अंदर आप देखेंगे, ठीक है गाइस, और यहाँ पे वन वन के अंदर आप देखेंगे, दोनों में फर्क क्या है, ठीक है। ये इन, इन दोनों फिगर को मैं ऑन टू फंक्शन कैसे बोल रहा हूँ, हमने वो सीखना है। ऑन टू फंक्शन में आपने एक चीज का ध्यान रखना है कि रेंज के अंदर, जिसके मैं इमेज बोलूंगा, किसके अंदर, इमेज के अंदर कोई भी एलिमेंट ऐसा छोड़ना नहीं है आपने। यहाँ पे आप जितने भी एलिमेंट देख रहे हैं इनको छोड़ना नहीं है। It means इसको छोड़ना नहीं है मतलब क्या हुआ कि जितने भी आपको इमेजेस यहाँ दिख रही हैं, इमेजेस किसको बोलते हैं, रेंज को बोलते हैं। तो रेंज को आपने देखना है कि इसकी हर एक इमेज की क्या मिलेगी, प्री इमेज मिलेगी आपको। ये ए जो है यहाँ पे एलिमेंट, दिस इज इमेज, इसकी आपको प्री इमेज मिलेगी, दैट इज वन एंड टू। समझ आया? इसी तरह आप देखेंगे बी मतलब जो इमेज है इसकी आपको प्री इमेज मिलेगी, दैट इज थ्री मिलेगा, मिल गया। ऐसे यहाँ पे एक इमेज आपको दिख रही है एलिमेंट सी, जिसकी भी प्री इमेज होगी and that is four. I hope आपको क्लियर है मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। अब फोकस करिए, मैं दे, देख कर रहा हूं, आप भी वहीं देखेंगे, ठीक है, वरना आप कंफ्यूज हो जाएंगे। वन वन है, ये मैनी वन है, ये ऑन टू कैसे है। ऑन टू के लिए क्या ध्यान देना है कि इमेज को चेक करना है। किसको चेक करना है, एलिमेंट वाई को चेक करना है, जिसको हम इमेज बोल रहे हैं, जिसको हम रेंज बोल रहे हैं, ठीक है। ये तीनों एक ही नाम है। तो आपने इमेज को चेक करना है, हर एक इमेज की आपने ऐसे बोल सकते हैं वाई के हर एक एलिमेंट की प्री इमेज होनी ही चाहिए। अगर ऐसा है तो वो कैसा फंक्शन है, वो हमारा ऑन टू फंक्शन है, या हम उसे सर्जेक्टिव फंक्शन बोल सकते हैं। बहुत सिंपल तरीके से समझाने की कोशिश कर रहा हूं। अगर अभी भी किसी बच्चे को कोई डाउट आता है तो वीडियो को रिमाइंड करके दोबारा देख सकता है। अगर तब भी कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकता है। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट टाइप पे। Now next is one one and onto function. Very good, जिसको हम क्या बोलते हैं, बाइजेक्टिव फंक्शन बोलते हैं। अभी हमने वन वन को पढ़ा, अभी हमने ऑन टू को पढ़ा। तो अगर ये दोनों, अगर एक ऐसी फिगर जो दोनों हो, वन वन भी हो और ऑन टू भी हो, जिसको हम बाइजेक्टिव फंक्शन बोलते हैं, तो वो कैसी दिखेगी अब हम उसे समझेंगे, ठीक है। मतलब क्या हुआ, इसके अंदर क्या है, कुछ भी नहीं है, एक फंक्शन है जो एक्स टू वाई है, Is set. अगर फंक्शन हमारा क्या है, वन वन है और ऑन टू भी है, तो वो फंक्शन हमारा क्या कहलाएगा, one one and on to. उस फंक्शन को हम क्या बोलेंगे, one one and on to बोलेंगे। क्लियर है? यहाँ पे आप देखें, हमने यहाँ पे एक एलिमेंट ले लिया, ये मैंने एक्स ले लिया, ये मैंने एलिमेंट वाई ले लिया, ठीक है। एक्स के जितने भी एलिमेंट होते हैं इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम डोमेन बोलते हैं। आई होप आपको क्लियर है। और वाई के जितने भी एलिमेंट होते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम रेंज बोलते हैं। क्लियर है? और डोमेन का दूसरा नाम क्या है, इसको हम प्री इमेज भी बोलते हैं और रेंज को हम इमेज भी बोलते हैं, ठीक है। शॉर्ट में लिख रहा हूं ताकि आपको पता चल जाए कि ये मैंने क्या लिखा है, आपको पता ही है, ठीक है। बार बार रिपीट करने की ज़रूरत नहीं पड़ रही, मुझे लिखने की ज़रूरत नहीं है। आई होप आपको इसे देख के ही समझ सकते हैं, ठीक है। चलिए अब हम देखेंगे कि ये जो फंक्शन एफ फोर जो मैंने ले रखा है ये वन वन है कि नहीं है। वन वन के लिए हम क्या चेक करते हैं कि हर एक एलिमेंट ऑफ एक्स, एक्स के जितने भी एलिमेंट है उसकी पेयरिंग किसी एक के साथ ही होनी चाहिए, ठीक है। तो वन की पेयरिंग किसके साथ है, बी के साथ है, बिल्कुल ठीक है। तो बी की पेयरिंग अब किसी के दूसरे एलिमेंट के साथ नहीं हो सकती, ये होता है वन वन फंक्शन, ठीक है। तो बी को देखेंगे, नेक्स्ट मतलब टू को देखेंगे तो टू की पेयरिंग किसके साथ हो रही है, यहाँ पे सी के साथ हो रही है। थ्री की पेयरिंग ए के साथ हो रही है एंड फोर की पेयरिंग डी के साथ हो रही है। तो आपने देखा कि इस फिगर के अंदर एलिमेंट ऑफ एक्स, जो एलिमेंट है एक्स के, उसने पेयर किया है exactly one element of Y के साथ, मतलब वाई के अंदर जितने भी एलिमेंट है उसके एक एलिमेंट के साथ ही एक एलिमेंट ऑफ एक्स ने पेयर बनाया है या मैपिंग बनाई है। आई होप आपको क्लियर है। तो ये आपने चेक कर लिया तो आप बोल सकते हैं कि ये क्या है, ये कैसा फंक्शन है, ये एक वन वन फंक्शन है। क्लियर है? अब हमने चेक करना है कि ये ऑन टू है कि नहीं है। तो ऑन टू कैसे चेक करते हैं, अभी मैंने लास्ट पॉइंट बताया आपको। ऑन टू चेक करने के लिए हम कहाँ देखेंगे, किसको फोकस करेंगे, हम इमेज को फोकस करेंगे, रेंज को फोकस करेंगे या एलिमेंट वाई को फोकस करेंगे। क्लियर है? ये क्या हो गया, पीछे चलते हैं। वाई को फोकस करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे इमेज वाई के एलिमेंट्स, मतलब इमेज को देखेंगे, ए इमेज है तो इसकी प्री इमेज होनी ही चाहिए। तो देखिए ए की प्री इमेज है, बिल्कुल है, दैट इज थ्री। ऐसे बी को चेक करिए, बी की प्री इमेज है, बिल्कुल बिल्कुल ठीक, वन है। सी इमेज, इसकी प्री इमेज है, बिल्कुल है, टू है। एंड ऐसे आप डी चेक करेंगे, डी इमेज की प्री इमेज भी आपको मिलेगी, दैट इज फोर। तो इस तरह से आप कह सकते हैं कि ये फंक्शन क्या है, ऑन टू बी है। मतलब आप ये दोनों चीजें इस फंक्शन को बोल सकते हैं। It means this function is a one one as well as onto. तो ऐसे फंक्शन को हम बाइजेक्टिव फंक्शन भी बोलते हैं। आई होप आपको ये पॉइंट अच्छे से क्लियर हो गया होगा। Still if you have any doubt you can comment so that I can answer it. So guys next is into function. Into function क्या है उसके बारे में अभी जानेंगे हम। तो देखिए अ फंक्शन जो कहां से कहां तक है, x to y is said to be into if there exist at least one element in y. Very very important line, इसी पॉइंट को आप याद रखेंगे कि एटलीस्ट वन एलिमेंट कहाँ का, एलिमेंट y का, which have no pre image in x, जिसकी क्या है, कोई भी प्री इमेज नहीं है कहाँ पे, x के अंदर। आई होप आपको समझ आया, नहीं आया अभी हम इसको ध्यान से समझेंगे। तो गाइस कहता है इनटू फंक्शन के अंदर कि अगर यहाँ पे मैं एलिमेंट ले लूँ, इसको x ले लूँ और इसको मैं y एलिमेंट ले लेता हूँ, तो y एलिमेंट के अंदर एटलीस्ट वन, कम से कम एक एलिमेंट तो होना ही चाहिए जिसकी कोई भी प्री इमेज ना हो। तो ई एलिमेंट अगर आप ध्यान से यहाँ पे देखेंगे तो ई एलिमेंट की कोई भी प्री इमेज नहीं है। इसी तरह एफ एलिमेंट की कोई भी प्री इमेज नहीं है। तो अगर कोई एलिमेंट, कम से कम कोई एक एलिमेंट जिसकी प्री इमेज हमें x के अंदर नहीं मिलती है, तो वो हमारा कैसा फंक्शन कहलाता है, दैट इज इनटू फंक्शन कहलाता है। आई होप आपको ये पॉइंट अच्छे से क्लियर हो गया होगा। So guys these all are the types of functions जो मैंने एक सिंपल लैंग्वेज और सिंपल वे से समझाने की कोशिश की है। अगर किसी बच्चे को अभी भी इन types में फंक्शन के बारे में कोई भी डाउट आता है तो वीडियो को रिमाइंड करके दोबारा देख सकता है और वो कमेंट बॉक्स में भी कमेंट करके मुझसे पूछ सकता है। ठीक है गाइज, तो आई होप आपको ये वीडियो समझ आई होगी और नेक्स्ट पार्ट में हम रिलेशन एंड फंक्शंस के ऊपर एमसीक्यू की प्रैक्टिस करेंगे, ताकि हमने अभी तक जो भी पढ़ा है वो हमें कितने अच्छे से समझ आया, हम इसको अच्छे से चेक कर पाएंगे। तो you can join our telegram group also, जहाँ पे हम प्रैक्टिस करते रहते हैं एमसीक्यू अदर सब्जेक्ट्स को भी लेकर, तो आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। काफ़ी सारे बच्चों ने उसे ज्वाइन किया तो आप भी उसे ज्वाइन करके फ़ायदा ले सकते हैं। तो वीडियो को यहीं पे क्लोज करते हैं। तो अगर किसी ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड बाय बाय।